Hello and welcome. Class 10th, exercise 1.1, new edition of the NCERT. Question number 1. Express each number as a product of its prime factors. इस एक्सरसाइज को करने से पहले अगर आपने मेरे इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले आप वे देख लीजिए, क्योंकि इस चैप्टर की थियोरी और सारे मेथड एग्जाम्पल समेत उनमें एक्सप्लेन किए गए हैं। Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Express each number as a product of its prime factors. इस क्वेश्चन में हमें सिंपली इनकी प्राइम फैक्टराइजेशन करके पावर्स में लिखना है। प्राइम फैक्टराइजेशन के लिए आप कोई सा भी मेथड चूज कर सकते हैं। आसान मेथड तो यही है जो आपने छोटी क्लासेस में सीखा है। टू प्राइम नंबर है, अभी भी ये इवन नंबर है तो टू प्राइम नंबर है, इससे कर सकते हैं इसको डिवाइड। अब ये नंबर फाइव से डिवाइड हो जाएगा। सेवन भी प्राइम नंबर है, ये सब प्राइम नंबर्स हैं। तो 140 की प्राइम फैक्टराइजेशन आ गई two square times five times seven. अब 156, ये नंबर इवन है, जब तक यहाँ का नंबर इवन रहता है हम टू से ही डिवाइड करते रहते हैं क्योंकि टू प्राइम नंबर है। अभी भी इवन है ये। अब ये थ्री से हो जाएगा और थ्री प्राइम नंबर है। थर्टीन, थर्टीन भी प्राइम नंबर है, तो वन नहीं आता। आप याद रखें one is not a prime number, इसलिए सिर्फ ये फैक्टर्स आते हैं। ये नंबर फाइव का डिविजिबल है क्योंकि इसका लास्ट डिजिट फाइव है और फाइव प्राइम नंबर है, तो पहले फाइव से डिवाइड कर लेते हैं। अभी भी ये फाइव का डिविजिबल है। ये नंबर अब फाइव का डिविजिबल नहीं है, पर ये नंबर थ्री का डिविजिबल है और थ्री भी प्राइम नंबर है। अभी भी ये नंबर थ्री का डिविजिबल है और सेवनटीन भी प्राइम नंबर है। की प्राइम फैक्टराइजेशन आ गई three square times five square times seventeen. यह नंबर फाइव का डिविजिबल है और फाइव प्राइम नंबर है। अब ये नंबर इलेवन का डिविजिबल है। यह नंबर सेवन का डिविजिबल है, ये सब प्राइम नंबर्स हैं। थर्टीन भी प्राइम नंबर है। इस नंबर की प्राइम फैक्टराइजेशन बनेगी five times seven times eleven times thirteen.
अब यह नंबर ना तो टू का डिविजिबल है और इसका सम करें तो ये थ्री का डिविजिबल भी नहीं आता। अब फाइव का भी डिविजिबल नहीं है क्योंकि लास्ट डिजिट इसका नाइन है, तो यह नंबर किसका डिविजिबल है? अब जो Prime नंबर्स होते हैं वो होते हैं टू, थ्री, फाइव, सेवन, फिर इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन एंड नाइनटीन, और उसके बाद आता है ट्वेंटी थ्री, फिर आता है ट्वेंटी नाइन। इन सबसे तो नहीं हो रहा ये डिवाइड, इलेवन से भी नहीं हो रहा, थर्टीन से, ये थर्टीन से भी डिवाइड नहीं हो रहा है। अब सेवनटीन से देखते हैं, शायद ये सेवनटीन से डिवाइड हो रहा है। सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट, सिक्सटी टू आ गया, और सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन, इलेवन और नाइन, सेवन टाइम्स। तो इस तरह से सेवनटीन का डिविजिबल है ये नंबर और सेवनटीन Prime नंबर है। यहाँ आ जाएगा फोर थ्री सेवन। अब ये नंबर फर्दर सेवनटीन का डिविजिबल नहीं है क्योंकि सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर और फिर आ जाएगा नाइन, नाइन्टी सेवन तो Prime नंबर है, किसी से भी डिवाइड नहीं होगा। तो अब ये किसका डिविजिबल है इसको देखते हैं। ये सेवनटीन से तो नहीं हो रहा, नाइनटीन से हो जाए शायद। यस, नाइनटीन से हो रहा है, तो नाइनटीन से ये ट्वेंटी थ्री टाइम्स हो रहा है। अब ट्वेंटी थ्री खुद में ही Prime नंबर है, तो इस समय यह नंबर इन तीन Prime नंबर्स का प्रोडक्ट है। इस क्वेश्चन में Prime नंबर्स का बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है। आपको वन से हंड्रेड के बीच में ट्वेंटी फाइव Prime नंबर्स याद होने चाहिए। आप उन्हें लिख करके एक दो बार देखेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे, और उनकी लिस्ट मैंने पीछे एक वीडियो में दी भी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इस Playlist में ये फोर्थ लेक्चर है, इससे पहले थ्री लेक्चर्स और हैं। तो अगर आप उन थ्री वीडियोस को देखेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। उसके बाद अगर आप इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे तो शायद आपको मेरे सॉल्यूशंस भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर यूज़फुल लगा है तो आप इस चैनल पर ट्रस्ट कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.